लो आ गया हूँ दोस्तों, फिर से आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेहतरीन सुबह की हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं Daily Current Affairs के सेशन के साथ। और आज है 23 सितंबर। हम लोग अभी जो रिवीजन लेकर चल रहे हैं वो है आपके जुलाई मंथ का रिवीजन। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज है वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel के ऊपर अवेलेबल करवा दी जाती है। मुझे पता है कि कल की क्लास को लेकर आप लोगों की शिकायत होगी कि सर कल की क्लास जो है वो नहीं हो पाई थी, तो बिल्कुल कल की क्लास जो है वो नहीं हो पाई थी कुछ सर्कमस्टांसेस के चलते, लेकिन अब से क्लास जो है वो आपकी कंटिन्यू रहेगी। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ में ही जो भी क्वेश्चंस हम लोग डेली कवर करते हैं उनका क्विज भी अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो वहाँ पर जाकर आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके साथ में ही खास तौर से आप लोगों के लिए जुलाई मंथ का रिवीजन हम लोग अभी कर रहे हैं, तो उनका क्विज जो है वो भी अपलोड कर दिया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं 23 सितंबर के बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर को। पंजाब के नए मुख्यमंत्री चरणजीत चरणजीत सिंह चन्नी बने हैं, ये तो आप लोग को पता ही है। इसके साथ में दो नए उप मुख्यमंत्री भी वहाँ पर बनाए गए हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह है कि ये कुछ ऐसे पद हैं, पोस्ट है जो कि निरंतर बदलती रहती है, क्योंकि भारत के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वो काफी कम होती जा रही है जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो यहाँ पर चीफ मिनिस्टर, इसके साथ में गवर्नर जो हैं, इनके पद जो है वो बार बार चेंज किए जा रहे हैं। लेकिन पंजाब के नए मुख्यमंत्री के साथ में ही दो उप मुख्यमंत्री जो हैं वो भी अपॉइंट किए गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा सुखविंदर सिंह, और यहाँ पर ओपी सोनी जो हैं दोनों ही यहाँ पर अपॉइंट किए गए हैं। एक तरफ इनका सिख चेहरा है या फिर दूसरी तरफ हम लोग बात करें तो हिंदू, तो दोनों जो हैं वो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं। यहाँ तक कि पूरे भारत के अंदर लगभग 22 से 25 तक अभी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स हैं। तो देखिए, सोचकर देखिए कि हमारे भारत के अंदर 28 तो राज्य हैं, लेकिन लगभग 25 तक उप मुख्यमंत्री हैं, और कहीं-कहीं तो हालात ये हैं कि एक ही राज्य में पांच-पांच जो हैं वो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स बनाए गए हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आप तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सुखविंदर सिंह और ओपी ओम प्रकाश सोनी जो हैं वो नए डेप्यूटी सीएम बने हैं, और एक है हिंदुओं का चेहरा और दूसरे हैं सिख कम्युनिटी से। तो चलिए थोड़ा हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि आंध्र प्रदेश के अंदर देखिए कि पांच-पांच जो हैं वो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स हैं, ठीक है, एक ही राज्य में पांच। तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि ये केवल पद के लिए, पोस्ट के लिए वर्चस्व है और कोई इसका आ, कोई अस्तित्व नहीं है कि यहाँ पर केवल और केवल पद के लिए यहाँ पर लड़ाई हो रही है। फिर आप लोग देखिए अरुणाचल प्रदेश है, इसके साथ में बिहार है, छत्तीसगढ़ है, दिल्ली है। हम लोग बात कर रहे हैं पंजाब की, तो पंजाब के अंदर रिसेंटली दो अपॉइंटमेंट्स हुए हैं। दोनों अपॉइंटमेंट्स 20 सितंबर 2021 को यहां पर किए गए हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस से हैं और चरणजीत सिंह चन्नी जो हैं वो बने हैं कौन, पंजाब के नए मुख्यमंत्री। पंजाब की यदि हम लोग बात करें तो 1966 के अंदर Hindi भाषी तो बना था हरियाणा और पंजाबी भाषी राज्य पंजाब का निर्माण किया गया था। लेकिन 1 नवंबर की डेट आप लोग याद रखिए, यहां पर हम लोग यदि इसमें 1956 को ऐड कर दें तो यहाँ पर इंटीग्रेशन ऑफ़ इंडियन स्टेट जो है, उसको यहाँ पर काउंट कर लिया जाता है। कैपिटल ऑफ़ पंजाब जो है, वो है Chandigarh. Governor of Punjab Banwarilal Purohit. Chief minister आपको बता ही दिया है, चरणजीत सिंह चन्नी है। रविशंकर झा जो है, वो चीफ जस्टिस हैं। एक नेबरिंग जो है, वो यहाँ पर इंटरनेशनल बॉर्डर है, जो कि पाकिस्तान के साथ में रेड क्लिफ बॉर्डर टच करती है। पंजाब की यदि हम लोग तीन नेबरिंग स्टेट्स की बात करें तो राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि एक तो है हिमाचल प्रदेश, इसके साथ में दूसरा कौन सा है, वो है हरियाणा। और हरियाणा एक लैंड लॉक कंट्री भी है और थर्ड पोजीशन पर है राजस्थान। और पाकिस्तान के साथ में इंटरनेशनल बाउंड्री जो है वो शेयर की जाती है। पंजाब की लोकसभा सीट है तेरह और राज्यसभा सीट है सात और असेंबली सीट वन वन सेवन है। स्टेट एनिमल जो है वो है ब्लैक बक अर्थात ब्लैक डियर जो है वो भी इसको कहा जाता है। स्टेट बर्ड जो है वो है ईगल। तो ईगल की जैसे ही क्या है, पंजाब का नक्शा आप लोग इसमें देख पाएँगे। ठीक है, स्टेट ट्री जो है वो शीशम का है जिसे इंडियन रोजवुड। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर जो ईगल है वो तो इसमें दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, लेकिन एक उड़ता हुआ ईगल जो है वो इसके अंदर दिखाई देता है। यहाँ पर आप जो है उसकी चोंच देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, मेजर लेक्स ऑफ़ पंजाब जो है वो सुखना लेक है, चंडीगढ़ में स्थित है। हरिके लेक फिरोजपुर में है, यहीं से क्या निकाली जाती है, यहीं से हरिके बैराज जो है, यहीं से इंदिरा गांधी कैनाल भी निकाली गई है। फिर इसके साथ में ही कंजाली लेक जो है वो भी कपूरथला के अंदर स्थित है और कपूरथला में कोच फैक्ट्री वो भी स्थित है। मेजर डैम्स आप लोग देख सकते हैं, रंजीत सागर डैम है, फिर इसके साथ में शीशवान डैम है और जयंती डैम जो है वो भी पंजाब में स्थित है। चलिए वन लाइनर हम लोग कवर करते हैं। प्रवासियों के संरक्षकों का कौन सा सम्मेलन रिसेंटली आयोजित किया गया है, तो चौथा सम्मेलन जो है वो आयोजित किया गया है। देखिए यूपी के अंदर एक झील है रामगढ़ झील, तो रामगढ़ जो झील है वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय पक्षी सम्मेलन जो है वो भी आयोजित किया जाएगा, लेकिन वो 2022 के अंदर आयोजित किया जाएगा। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने डिजिटल पॉपुलर क्लॉक का उद्घाटन किया था। तो डिजिटल पॉपुलेशन क्लॉक जो है वो भारती प्रवीण पवार के द्वारा उद्घाटन इसका किया गया था। नेक्स्ट देखिए, किस राज्य की सिरार खोंग मिर्च और तमेंगलोंग संतरे जो हैं उनको जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो मणिपुर के ये दोनों ही प्रोडक्ट हैं, ठीक है। इसे हाथी मिर्च भी कहा जाता है। सबसे पहले देखिए कि जीआई टैग क्या होता है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन होता है और किसी स्पेसिफिक किसी जगह पर कोई स्पेसिफिक प्रोडक्ट है उसको ये दिया जाता है ताकि फिर इसके नाम पर किसी दूसरी जगह पर वो प्रोडक्ट आसानी से बेचा ना जा सके, इसलिए उसको जीआई टैग दिया जाता है। जैसे हम लोगों ने रिसेंटली आपको पता होगा कश्मीर के बारे में बात की थी, तो विलो बैट जो है, विलो बैट उनको भी जीआई टैग दिया गया था। मणिपुर की यदि हम लोग बात करें तो आप लोगों ने एमसी मैरी कॉम का नाम सुना होगा। एमसी मैरी कॉम है जिनकी ऑटोबायोग्राफी है अनब्रेकेबल। इसके साथ में ही मीराबाई चानू जो हैं, मीराबाई चानू उनका संबंध भी कहाँ से है? मणिपुर से है। और मणिपुर के अंदर ही केबुल लामजाओ नेशनल पार्क जो कि लोकटक झील पर स्थित है। तो ये सारे फैक्ट जो है वो आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो मणिपुर से ही ये दोनों प्रोडक्ट जो हैं इनको जीआई टैग दिया गया है। और ये क्या होता है, एक लोगो होता है जो कि एक स्पेसिफिक प्रोडक्ट को अलॉट किया जाता है। मणिपुर की यदि हम लोग बात करें तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर एक स्टेट है जिसकी कैपिटल क्या है, इम्फाल इसकी कैपिटल है। चीफ मिनिस्टर की यदि हम लोग बात करें तो एन बीरेन सिंह यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और ऑफिशियल फ्लावर जो है वो है लीलियम मैकलिनी जो है वो यहाँ का ऑफिशियल फ्लावर है। चलिए कुछ हम लोग जीआई टैग्स की बात कर लेते हैं। जैसे भारत में बात करें तो 2004 के अंदर पहला जो प्रोडक्ट था जिसको जीआई टैग दिया गया था वो दार्जिलिंग की चाय थी। फिर आप लोग देखिए चीकू जो है वो है पालघर के, तो पालघर की घटना भी आप लोग को याद होगी। तो पालघर के अंदर क्या है, चीकू है जिनको जीआई टैग दिया गया है। शाही लीची जो है वो है बिहार की। स्पिनी ब्रिंजल या हम लोग कहें कांटेदार बैंगन जो है वो कहाँ के हैं, वेल्लोर के हैं। इसके साथ में सरबाजा और सरपुरिया जो है ये दोनों स्वीट्स हैं, मिठाइयां हैं जो कि कहाँ की है, पश्चिम बंगाल की है। हापुस आम तो आप लोगों को पता ही होगा, खाया भी होगा आप लोगों ने, जो कि महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र से संबंधित रखता है और इसको भी जीआई टैग दिया गया है। जनजातीय कार्य मंत्री श्री अर्जुन मुंडा जी किस राज्य के दो दिवसीय दौरे पर गए थे? तो वहां पर कई जनजातियों के लिए उन्होंने विशेष योजनाओं का ऐलान किया था और असम के ये अभी दो दिवसीय दौरे पर गए थे। देखिए असम के अंदर टोटल सेवन नेशनल पार्क बन चुके हैं और इसी के साथ में थर्ड पोजीशन पर नेशनल पार्क में कौन सा आ चुका है, असम आ चुका है। यहां पर सिक्स नेशनल पार्क रायमोना, ठीक है, और सेवंथ जो नेशनल पार्क है वो दिहिंग पटकाई अनाउंस किया गया था। असम के अंदर ही माजुली द्वीप स्थित है जो कि विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है, ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर ये स्थित है। किस पूर्व केंद्रीय मंत्री ने गांधी स्मृति और दर्शन समिति के उपाध्यक्ष का कार्यभार संभाला है? तो विजय गोयल जो है इनके द्वारा ये पदभार संभाला गया है। वैश्विक नवाचार सूचकांक काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ में मैं आपको काफी सारे सूचकांक बताने वाला हूं। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है इसमें भारत का स्थान फोर्टी सिक्स है और ये जो सूचकांक है वो किसके द्वारा जारी किया जाता है वो तो हम लोग देखते ही हैं, लेकिन कुछ इंडेक्स जो है वो मैं आप लोगों को बताता हूं। जैसे हम लोग बात करें वर्ल्ड प्रेस इंडेक्स की, वर्ल्ड प्रेस इंडेक्स जो है यानी कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स, इसमें भारत की रैंक एक सौ बयालीसवीं है। इसके साथ में ही ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, वापस से रिपीट करता हूं, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है इसमें 140 रैंक है भारत की, जबकि इससे पहले 112वीं रैंक थी और ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। और ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा रिलीज किया जाता है। फिर आप लोग देखिए डेमोक्रेसी इंडेक्स काफी इंपॉर्टेंट है भारत के लिए, तो क्योंकि भारत की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी है। तो डेमोक्रेसी इंडेक्स के अंदर भारत की जो रैंक है वो 53 है और इससे पहले जो रैंक थी वो कौन सी थी? 51 रैंक थी, ठीक है। और नॉर्वे जो था वो इसमें फ़र्स्ट पोजीशन पर था। इनोवेशन इंडेक्स में ये तो मैंने आपको बताई है कि 46 रैंक अभी है, लेकिन इससे पहले इससे पहले कौन सी रैंक थी? फिफ्टीथ रैंक जो है वो किसकी थी? इंडिया की थी। और इसमें सबसे ऊपर दक्षिण कोरिया जो था वो पिछली बार रहा था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आप लोग, एक मैं आप लोगों को और बताता हूँ जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट। क्वेश्चन आ चुका है अभी ये कि वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट के अंदर भारत की जो रैंक है वो कौन सी है? फिफ्थ रैंक जो है वो भारत की है और फ़र्स्ट पोजीशन पूछी जाती है इस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो यूएसए आप लोग इसके अंदर याद रखना भारत की पहली स्थान है, यानी कि भारत का जो है वो तो पांचवा है, यूएसए का फ़र्स्ट पोजीशन है, यानी कि फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट है वो कितना आता है, इसमें भारत की फिफ्थ रैंक है। यहाँ हम लोग देख सकते हैं कि ये जो है वो रिफ्लेक्ट करता है इनोवेशन इकोसिस्टम को, जिसमें 132 इकोनॉमी जो है वो पार्टिसिपेट करती हैं। और भारत की कौन सी रैंक है? 46 रैंक है। और रिलीज किसके द्वारा की जाती है? वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन जो है इनके द्वारा रिलीज की जाती है और भारत का स्कोर 36.4 रहा है। टॉप थ्री कंट्रीज में पिछली बार तो साउथ जो कोरिया था वो फ़र्स्ट पोजीशन पर आ गया था, लेकिन इस बार जो है वो स्विट्जरलैंड फ़र्स्ट पोजीशन पर है, इसके साथ में स्वीडन सेकंड पोजीशन पर और थर्ड पे कौन है? यूएसए। ये इसका फोर्टीन एडिशन है और वीपो का जो हेडक्वार्टर्स है वो कहाँ पर है? जीनो जिनेवा के अंदर। देखिए यहाँ पर डब्ल्यू जो है वो तो वीपो के अंदर आ चुका है, फिर इसके साथ में डब्ल्यूटीओ, फिर WHO, ये जितने भी स्टार्टिंग में डब्ल्यू लगे हुए हैं इनके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? जेनेवा के अंदर ही हैं। भूपेंद्र भाई रजनीकांत पटेल को किस राज्य का नया मुख्यमंत्री चुना गया है? तो गुजरात का नया मुख्यमंत्री जो है वो इनको चुना गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में मेडिसिन फ्रॉम द स्काई योजना की शुरुआत की है? तो तेलंगाना के अंदर इसकी शुरुआत की गई है। मेडिसिन मतलब कि ड्रोन की मदद से मेडिसिन जो है वो पहुंचाई जा सकेगी और इसके लिए मेडिसिन फ्रॉम द स्काई जो है वो तेलंगाना के अंदर शुरू की गई है। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस सम्मेलन जो है, यानी कि शांति दिवस सम्मेलन के तहत ये शांति दिवस जो है वो भी सेलिब्रेट किया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 21 सितंबर को सेलिब्रेट किया गया था और इसके साथ में ही इसके लिए एक सम्मेलन भी जो है वो आयोजित किया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, म्यूचुअल लव और ह्यूमैनिटी के लिए ये जो है पीस डे वो सेलिब्रेट किया जाता है 21 सितंबर को। ठीक है, थीम काफी इंपॉर्टेंट है, recovering better for an equitable and sustainable world. ठीक है, ये तो इस बार की थीम है। पहली बार जो मनाया गया था इस डे को, इंटरनेशनल डे को, वो मनाया गया था 1982 के अंदर। कुछ हम लोग इंपॉर्टेंट डे देख लेते हैं, जैसे international coastal clean up day जो है वो एटीन ऑफ September को आता है। वर्ल्ड वाटर मॉनिटरिंग डे जो है वो 18 सितंबर को आता है। इसके बाद में ही वर्ल्ड बैम्बू डे जो है वो भी 18 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। तो तीन तो यहाँ पे हम लोगों ने इसको काउंट कर ही लिया है। वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे जो है वो 17 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसके साथ में ही ओजोन डिप्लीशन लेयर जो है, यानी इसके लिए भी एक इंटरनेशनल डे है जो कि 16 सितंबर को आयोजित किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस आईएनएस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया है? तो यहाँ पर आईएनएस हंस जो है इसको सेलिब्रेट, इसको ये जो है वो सम्मानित किया गया है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस शहर में अपने ऑस्ट्रेलियाई समकक्ष पीटर डटन के साथ द्विपक्षीय बैठक की है? तो रिसेंटली न्यू दिल्ली के अंदर ये बैठक जो है वो ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलियाई समकक्ष जो है पीटर डटन, इनके साथ में बैठक आयोजित की गई है। ठीक है, तो वहाँ की भी ये क्या है, डिफेंस मिनिस्टर हैं। नेक्स्ट देखिए आप लोग, पंद्रहवीं पूर्वी एशिया ऊर्जा मंत्रियों की बैठक 2021 अध्यक्षता किसकी अध्यक्षता में की गई है? तो ब्रुनई की अध्यक्षता में ये बैठक की गई है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ब्रुनई की कैपिटल जो है वो है बंदर सेरी बागवान, और इंडोनेशिया का ये एक क्या है, ये एक आइलैंड है। ठीक है, बोर्नियो भी आप लोग ध्यान रखिए कि बोर्नियो जो है वो क्या है, बोर्नियो वो एक इंडोनेशिया का आइलैंड है जो कि एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। ठीक वैसे ही ब्रुनई जो है वो एक कंट्री है जो कि ऑस्ट्रे ये जो इंडोनेशिया है बिल्कुल इसके नजदीक है और बंदर सेरी बागवान इसका कैपिटल है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये तो इंडोनेशिया जो है वो कॉन्टिनेंट है, इसके साथ में ये है बोर्नियो और इससे जस्ट ऊपर जो है ये है ब्रुनई, बंदर सेरी बागवान इसकी कैपिटल है। नेक्स्ट देखिए आप लोग यहाँ पर कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। देखिए एनर्जी मिनिस्टर जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, तो भारत की ओर से कृष्णपाल गुर्जर जो है उन्होंने पार्टिसिपेट किया और ये इसका फिफ्टींथ एडिशन है। ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है? सीधी सी बात है कि जितना भी एनर्जी है उस एनर्जी को सेव करना है, इसके साथ में रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी जो है इसको क्या करना है, इसको बूस्टअप करना है। लेकिन केवल ईस्ट ईस्ट एशिया जो है यहाँ पर इसको ज्यादा प्रमोट करना है। यहाँ पर एडवांस जो एनर्जी सिक्योरिटीज हैं, एनर्जी का ट्रा, ट्रांजिशन है, वो यहाँ पर क्या करना है, उसको इंप्रूव करना है। चलिए टॉप फाइव हम लोग कॉन्फ्रेंसेस देख सकते हैं, जैसे 76 सेशन जो है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का, उसकी अध्यक्षता की गई थी अब्दुल्ला शाहिद के द्वारा। मालदीव के ये क्या है, मालदीव के रक्षा मंत्री हैं, ठीक है, सॉरी विदेश मंत्री हैं। फिर है जी ट्वेंटी कल्चरल मिनिस्टर की मीटिंग जो है वो इटली के अंदर आयोजित की गई थी। ये क्वेश्चन मैंने StudyGlows क्वेश्चन के अंदर ये पूछा था। Twenty eight Asian region forum minister meeting जो है वो राजकुमार राजन सिंह के द्वारा क्या की गई थी, हेड की गई थी। इसके साथ में फिफ्थ ब्रिक्स इंडस्ट्री मिनिस्टर जो है इसको इंडिया की तरफ से पीयूष गोयल ने इसके अंदर पार्टिसिपेशन दिखाया था। बिम्स्टेक कंट्री जो है इसकी आठवीं मीटिंग जो है ये आ, इंडिया की द्वारा क्या की गई थी, इसको हेड किया गया था, या हम लोग कहें कि इंडिया के अंदर इसको होस्ट करवाया गया था। भारत और जापान ने अपना कौन सा समुद्री मामलों का संवाद आयोजित किया है? तो रिसेंटली छठा जो है वो संवाद जो है मीटिंग डायलॉग वो अभी कंडक्ट करवाया गया है। देखिए यहाँ पर आप लोग टू प्लस टू मीटिंग जो है वो ज़रूर ध्यान रखिएगा। भारत जापान के साथ करता है, यूएसए के साथ में करता है और ऑस्ट्रेलिया के साथ में टू प्लस टू मतलब विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री जो है इनकी एक मीटिंग जो है वो आयोजित करवाई जाती है। भारत और किस देश के साथ एक मुक्त व्यापार यानी कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया है तो भारत और जॉर्जिया के बीच में ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया है। तीन खान्स कभी भी एक साथ स्टेज पर देखे नहीं जाते हैं, लेकिन three Khans and the emerge of new India ये बुक जो है वो कावेरी बामजाई के द्वारा लिखी गई है, काफी इंपॉर्टेंट बुक है। देखिए झुम्पा लाहिड़ी की ये भी आप लोग जरूर याद रखें ना कि ये भी काफी सारी बुक जो है वो लिखती है, तो यहाँ पे कावेरी बॉम्जाई जो है इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। ठीक है, bullets over Bombay Satya and the Hindi film gangster, तो उदय भाटिया जो है इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। अब Bangladesh war commentary 1971 radio dispatches U L Barua के द्वारा ये बुक लिखी गई है। ये काफी इंपॉर्टेंट बुक है जो कि सुब्रमण्यम स्वामी जो है इनके द्वारा लिखी गई है। मैं अभी भी कहता हूं कि कंफर्म एग्जाम में पूछी जाएगी। Human rights and terrorism in India ये बुक जो है वो सुब्रमण्यम स्वामी के द्वारा लिखी गई है। Translating myself and others Jhumpa Lahiri की अभी हम लोग बात कर रहे थे, तो ये भी बुक हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है। A different route to success ये है रमेश नारायण की। चलिए बुक्स तो आप लोग को याद रखनी ही है। किसने हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए एक नई त्रिपक्षीय यानी कि ट्राइलेटरल सुरक्षा सुरक्षा साझेदारी की घोषणा की है, तो जो बाइडेन के द्वारा ये अनाउंसमेंट किया गया है। देखिए यहाँ पर आप लोग इसको समझिए कि हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के अंदर एक ट्राइलेटरल एक सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि आप लोग को पता है कि कुछ हिंद महासागर के टच में, इंडियन ओशन के टच में कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर आ, समुद्री लुटेरे आप लोगों ने सुना होगा, या फिर कई इनसिक्योरिटीज जो है वो वहां पर डेवलप होती हैं, और इसी के लिए ये जो है वो एक पार्टनरशिप कंडक्ट करवाई गई है। In which city the cabinet has approved Eklavya model resident school, तो रिसेंटली विशाखापट्टनम में इसको अप्रूवल दी गई है जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। प्रगति मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है, तो एलआईसी के द्वारा डेली मॉनिटरिंग, इसके साथ में कैसे इंप्रूवमेंट किया जाए ऑफिसर्स के अंदर, इसीलिए एलआईसी के द्वारा प्रगति मोबाइल ऐप जो है वो लॉन्च की गई है। तो यहाँ पर रियल टाइम इंफॉर्मेशन जो है वो इस प्रगति मोबाइल के तहत, मोबाइल ऐप के तहत दी जाएगी, जिसमें ग्रोथ एंड ट्रेंड इंडिकेटर जो है वो इसमें शामिल होंगे। एलआईसी यदि हम लोग बात करें तो 1 सितंबर 1956 को इसका गठन किया गया था, मतलब एस्टेब्लिशमेंट इसका 1 सितंबर 1956 का था, और हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में स्थित है। चेयरपर्सन कौन है? एम आर कुमार जो है वो एलआईसी के चेयरपर्सन है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली ने किस क्रिकेट फॉर्मेट की कप्तानी को छोड़ने की घोषणा की है? तो टी ट्वेंटी फॉर्मेट जो है उसको इन्होंने छोड़ दिया है। और जैसे ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो जाएगा यूएई में, उसके बाद जो है ये अपनी कप्तानी से क्या कर लेंगे, सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट ले लेंगे। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए मतलब which with which country has the union cabinet approved MOU for disaster risk reduction, तो इटली के साथ में ये समझौता जो है वो रिसेंटली किया गया है। हाल ही में अफ्रीका और रूस में स्थित दो चोटियों को फतेह, तो यहाँ पे रूस है ये, ठीक है, तो अफ्रीका एंड रशिया आप लोग करना है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लेना। अफ्रीका एंड रशिया जो है रूस में इसे दो चोटियों को फतेह करने वाली सबसे तेज भारतीय जो है वो कौन बनी है? तो गीता समिता जो है वो पहली भारतीय बनी है, मतलब सबसे तेज उन्होंने फतेह किया है और सीआईएसएफ के अंदर ये एसआई के पद पर अभी तैनात हैं। और इनके द्वारा यदि हम लोग अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? माउंट किलीमंजारो है, ठीक है, तंजानिया देश में स्थित है माउंट किलीमंजारो। और इसके साथ में ही रूस जो है, जो कि यूरोप के अंदर पड़ता है, वहाँ पर माउंट एल्बुर्ज जो है वो सबसे ऊँची चोटी है। यदि हम लोग सेवन कॉन्टिनेंट्स की बात करें तो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि सेवन कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक कौन कौन सी है। रिसेंटली मैंने आपको एक पेपर भी दिखाया था जो कि एक स्टेट के अंदर लिया गया था, वहाँ पर हाईएस्ट पीक्स को मैच करने वाला एक क्वेश्चन पूछा गया था और मैंने कई बार आप लोगों के सामने रिपीट भी किया है। तो माउंट एवरेस्ट जो है वो है एशिया की, अकांकागुआ जो है वो साउथ अमेरिका की है, माउंट मैकिनले नॉर्थ अमेरिका की है, इसके साथ में किलीमंजारो जो है वो अफ्रीका की है, माउंट एल्बुर्ज जो है वो काकेसस की सबसे ऊँची चोटी है, यूरोप में स्थित है। विंसन मैसिफ आप लोग को पता होगा कि ये कहाँ स्थित है, अंटार्कटिका के अंदर स्थित है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया की यदि हम लोग बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊँची चोटी जो है वो कौन सी है, वो है कैशुस्को, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कैशुस्को दिखाई दे रहा है और यह है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट के अंदर पुनाक जाया जो है वो यहाँ की सबसे ऊँची चोटी है। चलिए, तो सीआईएसएफ के अंदर अभी वर्क कर रही हैं गीता समिता और इन्होंने सबसे तेज जो है वो अफ्रीका और रशिया की ऊँची चोटियों को फतेह किया है, जो कि कौन कौन सी है, एल्बुर्ज है, रशिया के अंदर तो एल्बुर्ज है ही, ठीक है, लेकिन वो यूरोपियन, यूरोपियन जो रशिया है उसके अंदर स्थित है माउंट एल्बुर्ज, और किलीमंजारो कहां पर स्थित है, तंजानिया देश के अंदर स्थित है। चलिए यहाँ पर हम लोग बात करें कि 2011 के अंदर इन्होंने ज्वाइन कर लिया था और उसके बाद से ये क्या कर रही हैं, ये काम कर रही हैं सीआईएसएफ के अंदर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस पर बीजेपी ने कितने दिवसीय सेवा समर्पण अभियान चलाने की घोषणा की है? तो 20 दिन का सेवा समर्पण अभियान जो है वो चलाया गया था। किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन विमानन सुरक्षा समिति के अध्यक्ष रूप में चुना गया है? तो वह है शेफाली जुनेजा। काफी इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग जरूर याद रखिएगा। हाल ही में जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक मतलब स्टेट फूड सिक्योरिटी इंडेक्स जो है इसमें पहला स्थान किसका है? देखिए फर्स्ट पोजीशन पर आपको तीन जो है वो जगह चुननी है, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। यदि हम लोग लार्ज स्टेट्स की बात करें तो गुजरात, छोटे राज्य की बात करें तो वह है गोवा और यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो वो है जम्मू एंड कश्मीर। तो यूनियन टेरिटरी में यदि क्वेश्चन पूछे तो आपको करना है जम्मू एंड कश्मीर। छोटे स्मॉल स्टेट जो है उसके अंदर गोवा है और लार्ज स्टेट जो है उसके अंदर कौन सा है? गुजरात है। चलिए, यहाँ आप लोग देख सकते हैं कि ये जो इंडेक्स है वो जारी किसके द्वारा किया गया है? तो ये जो इंडेक्स है वो फैसाई के द्वारा जारी किया गया है और भारत के जो union minister of health and family welfare है मनसुख मंडाविया, इनके द्वारा इसको क्या किया गया है, रिलीज किया गया है। और ये तीसरी ऐसी रिपोर्ट है जो कि रिसेंटली रिलीज की गई है। पाँच पैरामीटर्स इसमें शामिल किए गए हैं, ठीक है। तो इसमें जितने भी हाईएस्ट मेजरिंग स्टेट्स हैं, इसके साथ में यूनियन टेरिटरीज हैं जिन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, उसमें इसको इंक्लूड किया गया है। इसके साथ में ही 19 मोबाइल फ़ूड टेस्टिंग चेंज जो हैं, या हम लोग कहें कि मोबाइल वैन जो हैं, वो भी रिसेंटली लॉन्च की गई हैं। किसने दूर दराज के इलाकों के बच्चों के लिए कौशल विकास यानी कि स्किल डेवलपमेंट के लिए योजना शुरू की है? तो इंडियन रेलवेज के द्वारा ये स्किल डेवलपमेंट स्कीम जो है वो शुरू की गई है। नेक्स्ट देखिए आप लोग S C O peaceful mission 2021 में का कौन सा संस्करण पश्चिमी रूस के ऑरेनबर्ग क्षेत्र में आयोजित किया गया है? तो इसका सिक्स्थ एडिशन जो है वो आयोजित किया गया है। रिसेंटली देखिए एससीओ का एक नया मेंबरिंग कंट्री भी बना है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसका नया मेंबरिंग कंट्री जो है वो कौन सा बना है। भारत और किस देश की नौसेना ने समुद्री शक्ति के तीसरे संस्करण में भाग लिया है? तो यहाँ पर भारत और इंडोनेशिया के बीच में समुद्र शक्ति युद्ध अभ्यास जो है वो कंडक्ट करवाया गया है। तो 20 से 22 सितंबर को ये युद्ध अभ्यास आयोजित करवाया गया और भारत की ओर से आईएनएस शिवालिक और कदमात जो हैं इन्होंने पार्टिसिपेट किया है भारत और इंडोनेशिया के इस मैरीटाइम एक्सरसाइज के अंदर। ठीक है, इंडोनेशिया की यदि हम लोग बात करें तो आप लोग को पता होगा कि इंडोनेशिया के आ, जो जावा द्वीप है वहाँ पर हाई डेंस मुस्लिम पॉपुलेशन जो है वो पाई जाती है और यहाँ पर सुमात्रा आइलैंड, ये जो आप लोग देख रहे हैं सुमात्रा आइलैंड, ये पूरे विश्व में सबसे ज्यादा फर्टिलाइज यदि कोई आइलैंड पूछा जाए तो आप लोगों को सुमात्रा आइलैंड करना है। प्रेसिडेंट है यहाँ के जोको विडोडो, कैपिटल है जकार्ता और करेंसी क्या है इंडोनेशियन रुपी जो है वो यहाँ की करेंसी है। नेक्स्ट देखिए, स्पेस एक्स ने निजी पृथ्वी की परिक्रमा यात्रा पर कितने अंतरिक्ष यात्री लॉन्च किए हैं? तो वहाँ पर भेजे हैं चार अंतरिक्ष यात्री जो थे वो स्पेस एक्स के द्वारा फाल्कन नाइन रॉकेट से भेजे गए थे। विश्व आवास दिवस जो है 2021 की थीम क्या रही है? तो वन वर्ल्ड मैनी वॉइस जो है वो इस बार इसकी थीम रही है। आप लोगों को मैंने न्यू शेपर्ड विमान जो है वो तो बताया ही था, ठीक है, वो किसकी थी? अमेजन की ब्लू ओरिजिन कंपनी के द्वारा न्यू शेपर्ड विमान भेजा गया था और उसमें एकमात्र भारतीय जिसका नाम था शिरीषा बंदला, ठीक है, शिरीषा बंदला जो है वो एकमात्र भारतीय थी और यही क्वेश्चन जो था वो रिसेंटली एग्जाम में पूछा भी गया था। चलिए जुलाई मंथ के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। हाल ही में किस राज्य के द्वारा 2021 से 2030 तक की जनसंख्या नीति घोषित की गई है? तो वो है यूपी। पहले भारतीय कौन बने हैं जिन्हें टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी के लिए जूरी बनाया गया है? तो वो है पवन सिंह।
कोरोना के चलते जापान के किस शहर में आपातकाल की घोषणा की गई है? तो वो है टोक्यो। अमीनपुर झील जो है वो हैदराबाद के अंदर स्थित है और वहाँ पर झील के दो भाग होते हुए एक सड़क जो है वो निर्मित की गई है। दुनिया का सबसे बड़ा रेत का महल जो है वो डेनमार्क में निर्मित किया गया है। लोक उद्यम विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ़ पब्लिक एंटरप्राइजेज जो है इसका विलय कर दिया गया है फाइनेंस मिनिस्ट्री में। भारत व इटली के बीच आयोजित हुआ नौसैनिक युद्धाभ्यास किस सागर में हुआ था? तो याद रखना, थेराइन सागर जो है, थेरेनियन सागर, वो उसमें आयोजित किया गया था। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का निधन हुआ है? तो वो है हिमाचल प्रदेश के। हाल ही में किस राज्य में नई भूमिगत मकड़ी जो है उसकी प्रजाति की खोज की गई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये कौन सा है? वो है असम के अंदर। ठीक है, तो आप लोग इसको इंपॉर्टेंट लगाना क्योंकि भूमिगत मकड़ी जो है वो ग्रेविलिया बोरो है। वैसे भूमि के अंदर ये जो मकड़ियाँ हैं ये पाई नहीं जाती हैं। नैतवार मोरी जल विद्युत परियोजना जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। चलिए 21 सितंबर के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने one gram panchayat one digi पे सखी का शुभारंभ किया है? तो वो कौन सा है? जम्मू एंड कश्मीर है। हाल ही में किस प्रख्यात कश्मीरी लेखक का निधन हो गया? तो अजीज हंजी का निधन हुआ है। हाल ही में किसके द्वारा भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया गया है? तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के द्वारा इसको रिलीज किया गया है। हाल ही में किस हवाई अड्डे को सीमा शुल्क, मतलब हम लोग कहें कस्टम नोटिफाइड एयरपोर्ट रिसेंटली वो बना है, तो वो कौन सा है? कुशीनगर एयरपोर्ट है। चलिए, हाल ही में किसे एशिया ओलंपिक परिषद के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में अपॉइंट किया गया है? तो राजा रणधीर सिंह जो है इनको अपॉइंट किया गया है। किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार जो है वो दिया गया है? तो वो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। पंडोरा घीवाला जो है इनको ये पुरस्कार दिया गया है, गुजरात से इनका संबंध है। टाइम्स की 100 सबसे प्रतिभाशाली लोगों की सूची में कौन सा भारतीय शामिल नहीं है? तो सावित्री जिंदल जो है वो इसमें शामिल नहीं है और बाकी तीन इसमें शामिल हैं। हाल ही में श्रीलंका के किस दिग्गज खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास की घोषणा की है? तो वह है लसित मलिंगा। किसके द्वारा फास्टैग आधारित मेट्रो पार्किंग सुविधा शुरू की गई है? तो वो है पेटीएम पेमेंट्स बैंक के द्वारा। किस खिलाड़ी को आईसीसी द्वारा अगस्त के लिए player of the month award दिया गया है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो रूट जो है इनको ये पुरस्कार दिया गया है, अवार्ड दिया गया है, इंग्लैंड से इनका संबंध है। ये हमारा 21 सितंबर का StudyGlows क्वेश्चन था कि भारतीय सेना प्रमुख जनरल एम एन नरवणे ने किस देश में भारतीय सेना स्मारक का उद्घाटन किया है? तो रिसेंटली ब्रिटेन के अंदर ये उद्घाटन किया गया था। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। ये आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि भारत की पहली यूपीआई आधारित पार्किंग सुविधा कहां पर शुरू की गई है? तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज है वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf विथ आंसर्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल दीपक इंदौरा ऑफिशियल पर अवेलेबल करवा दी जाती है, तो वहाँ पर जाकर आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ में ही जुलाई मंथ का हम लोग जो रिवीजन लेकर चल रहे हैं उसका भी क्विज आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगा। तो Daily Current Affairs के क्वेश्चन का क्विज आप लोग को अटेम्प्ट करना है, इसके साथ में रिवीजन क्लास का क्विज जो है वो भी आप लोग को अटेम्प्ट करना है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।